हर सपनों को अपनी सांसों में रखो, हर मंजिल को अपनी बाहों में रखो, हर जीत आपकी होगी, बस अपने लक्ष्य को अपनी निगाहों में रखो। तो इंटरव्यू के लिए तैयारी कर रहे हो तो सिर्फ इंटरव्यू को अपनी निगाहों में रखो, आप भी अच्छा कर पाएंगे।
RIM Defence Academy की अनुभवी टीम के साथ अपनी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए अभी डाउनलोड करें प्ले स्टोर से RIM Defence Academy app.
नमस्कार, RIM Defence Academy के यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज अपन बात करेंगे rajasthan police sub inspector interview की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए, जिसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और वो है आपका डिग्री डिप्लोमा के संबंधित आपसे क्या-क्या जानकारी पूछी जाएगी। जो आपका ग्रेजुएशन का सब्जेक्ट होगा, चाहे हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथ्स है, कोई सा भी सब्जेक्ट जो आपके ग्रेजुएशन के हैं उनके बारे में आपसे क्या-क्या चीजें पूछी जा सकती हैं, उसके बारे में आज अपन पूरी चर्चा करेंगे। तो जो बच्चे पहली बार चैनल पे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में जाके पहले वाले वीडियो जरूर देख लें, क्योंकि लगातार एक सीरीज के रूप में मैं आपको सारी जानकारी दे रहा हूं। आपके बायोडाटा, आपकी हॉबी, आपके गृह जिले के बारे में और आपसे करंट के बारे में जो जो क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं सब के बारे में क्रम से सारे वीडियो चल रहे हैं। तो वो आप पहले वाले वीडियो जरूर देख लें, जिससे आपको आज का वीडियो अच्छे से समझ में आ जाए। और जो बच्चे मेरे नियमित स्टूडेंट हैं वो वीडियो को लाइक करें और अंत तक देखिए, आपके लिए भी इसमें काफी अच्छी जानकारी उपलब्ध होने वाली है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि सब्जेक्ट बदला है तो उसकी पूरी जानकारी आपको होनी चाहिए। सब्जेक्ट बदलने से यह मतलब है कि अगर आपने टेन प्लस टू में पीसीएम आपका सब्जेक्ट है, बहुत बच्चों के साथ ऐसा होता है, और उसके बाद में अगर आपने बीए किया है या फिर आपने बीएससी पहले किया है और आपका पीजी में सब्जेक्ट है वो हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी से किया है, यानी कि एमए किया है, बीएससी करने के बाद में एमए किया है, तो ऐसी कंडीशन में आपको दोनों सब्जेक्ट्स के बारे में एक तो उसका कारण आपको पूछा जा सकता है कि आपने ऐसा क्यों किया, ऐसा किस वजह से आपने साइंस बैकग्राउंड को छोड़ के आपने आर्ट्स कला को चुना है, या फिर और कोई चेंज अगर आपने सब्जेक्ट्स में किया है तो उसके बारे में आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद में सब्जेक्ट की बेसिक जानकारी। सब्जेक्ट की बेसिक जानकारी यह है कि आपका जो सब्जेक्ट है ग्रेजुएशन का, स्पेशली जो तीन सब्जेक्ट होते हैं उसके बारे में आपसे बहुत जनरल क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसमें आपको पूरी डीप नॉलेज की आस-, आशा नहीं की जाती है, क्योंकि जो डीप नॉलेज है वो आपका रिटन एग्जाम में लिया जा चुका है। अब तो सिर्फ आपसे बेसिक्स उसके बारे में, जो उसके जनरल सिद्धांत है उनके बारे में पूछा जा सकता है। अगर मैं साइंस के स्टूडेंट के लिए अगर एक एग्जांपल लूं तो केमिस्ट्री का जो स्टूडेंट है उससे पूछा जा सकता है कि खाने का सोडा और कपड़े धोने के सोडे में क्या अंतर होता है, या दोनों का रासायनिक सूत्र क्या होता है, या फिर आवर्त सारणी के बारे में बताइए, या फिजिक्स के अंदर आपसे पूछा जा सकता है कि गति के नियम कौन-कौन से हैं, या बर्नौली का कौन सा नियम है, या आर्किमिडीज का सिद्धांत क्या होता है। तो इस तरह के जो क्वेश्चन है जो डीप नॉलेज के नहीं है, जो एक जनरल जानकारी के हैं, जो एक बेसिक जानकारी के हैं, वो आपसे सिर्फ पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा अगर कोई इतिहास का स्टूडेंट है तो उससे पूछा जा सकता है कि जैन धर्म और बौद्ध धर्म में दोनों में क्या अंतर है, दोनों की विचारधाराओं में कितना अंतर है। जनरली पूछा जा सकता है कि महात्मा गांधी का योगदान बताइए स्वतंत्रता आंदोलन में, या भारत का जो स्वतंत्रता आंदोलन था उसमें महात्मा गांधी की क्या भूमिका रही है। अब उसमें आपसे राय भी ली जाएगी साथ साथ कि सब्जेक्ट के बारे में आपकी कितनी आपने पढ़ाई कर रखी है, कितना आपको नॉलेज है। तो इस तरह के क्वेश्चन जनरली क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। अगर मैं ज्योग्राफी की का एग्जांपल लूं तो पूछा जा सकता है कि राजस्थान में जो कम वर्षा होती है उसके पीछे क्या कारण है, या राजस्थान में कौन-कौन से समय पर वर्षा होती है। तो इस तरह की चीजें आपसे जनरल जो किसी सब्जेक्ट की होती है वो आपसे पूछी जा सकती है। इसके अलावा राजस्थान के बारे में अगर और कोई चीज जिस तरह से पूछी जाए तो ज्योग्राफी की चीज में आ सकता है कि चूरू में एक भी नदी नहीं होने का क्या कारण है, चूरू और बीकानेर दो जिले ऐसे हैं जिनमें एक भी नदी नहीं है, क्या कारण है ऐसा। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं सब्जेक्ट की बेसिक जानकारी से संबंधित, और इनकी कोई लिमिट नहीं है, आप सोच भी नहीं सकते वहां तक ये बात जा सकती है कि कुछ भी पूछा जा सकता है। तो सब्जेक्ट के लिए आपको बहुत ज्यादा परेशान नहीं होना है। सब्जेक्ट के अलावा भी हमारे पास चार पार्ट और बचते हैं, उनमें हमारा अच्छा कॉन्फिडेंस होना चाहिए। सब्जेक्ट के क्वेश्चंस में अगर आपको नहीं याद आ रहा है, अगर नई चीज पूछ ली जाती है तो सिर्फ अपने विचार रखने हैं, आपको चुप नहीं रहना है। जो सब्जेक्ट के जो क्वेश्चन होंगे वो इस तरह के हो सकते हैं कि जिसका जवाब एक ही क्वेश्चन के कई जवाब हो सकते हैं, हर आदमी का अलग-अलग जवाब हो सकता है। ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं, आपकी राय भी पूछी जा सकती है। तो उस कंडीशन में आपको चुप नहीं रहना है, आपको अपने विचार जरूर कुछ ना कुछ बताने हैं। अगर वो आपके विचार से संतुष्ट हुए तो अच्छी बात है, नहीं हुए तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो भी आपसे फिर दूसरा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब इसके बाद में विषय का पुलिस से क्या संबंध है, यानी आपकी जो ग्रेजुएशन के जो सब्जेक्ट है या जो पीजी के जो सब्जेक्ट है उनका पुलिस डिपार्टमेंट से क्या संबंध है। संबंध का मतलब यह है कि वो पुलिस के लिए किस तरह से उपयोगी साबित हो सकते हैं, क्या चीज उसका आप यूज कर सकते हो पुलिस डिपार्टमेंट में, यानी आपके जो बैकग्राउंड है उसका पुलिस डिपार्टमेंट में कितना महत्व है, इससे संबंधित कोई क्वेश्चन होता है तो वो भी पूछा जा सकता है। अगर साइंस का कोई स्टूडेंट है तो साइंस के सब्जेक्ट है वो किस तरह से पुलिस डिपार्टमेंट में काम आ सकते हैं, फिजिक्स के कोई रूल है या केमिस्ट्री के कोई नियम है जो पुलिस डिपार्टमेंट के लिए उपयोगी है, तो उनसे संबंधित पूछा जा सकता है। साइंस के स्टूडेंट को फिंगरप्रिंट के बारे में पूछा जा सकता है। इसके अलावा मानव शरीर के बारे में कोई चीज पूछी जा सकती है जो पुलिस डिपार्टमेंट से संबंधित है। यानी जो आपका सब्जेक्ट है आपको सोचना है इस दिशा में कि मेरा जो सब्जेक्ट है ये पुलिस डिपार्टमेंट के लिए किस तरह से उपयोगी है या क्या इससे पुलिस डिपार्टमेंट को फायदा हो सकता है। उसके बाद में विषय का आपका जो सब्जेक्ट है उसका करंट से जुड़ा हुआ कोई मुद्दा है तो वो भी पूछा जा सकता है।
जो आपके ग्रेजुएशन के या पोस्ट ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट हैं उसमें से कोई करंट से जुड़ा हुआ मुद्दा भी है तो वो चीज आपसे पूछी जा सकती है। किसी मामले में अगर कोई अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे कोई बहस चल रही है, कोई विवादों में कोई टॉपिक है, तो उसके बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है। अगर आपका सब्जेक्ट पॉलिटी है, अगर आपने आपका सब्जेक्ट पॉलिटिकल साइंस है, तो अभी जो मामला चल रहा है रसिया का, यूक्रेन का, तो उससे संबंधित कोई भी चीज पूछी जा सकती है कि वो रसिया में कौन सा शासन है, वहां की पार्लियामेंट कैसे काम करती है, यूक्रेन में कैसा शासन है, अंतर्राष्ट्रीय जो संबंध है उनके बारे में पूछा जा सकता है कि भारत से रसिया के संबंध कैसे हैं, यूक्रेन के कैसे हैं, कौन से देश हैं जो उसको सपोर्ट कर रहे हैं रसिया को, कौन से हैं जो यूक्रेन को सपोर्ट कर रहे हैं। इस तरह की चीजें तब पूछी, ज्यादा पूछी जाएंगी आपसे जब आपका सब्जेक्ट पॉलिटी होगा। और अगर दूसरा सब्जेक्ट होगा, हिस्ट्री होगा, तो हिस्ट्री के बारे में भी, हिस्ट्री को भी करंट टॉपिक से जोड़ के पूछा जा सकता है। यूक्रेन है वो कौन से देश का पहले हिस्सा रहा हुआ है, रूस की क्रांति के बारे में, रूस कब से अस्तित्व में है, इसके बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है अगर आपका सब्जेक्ट हिस्ट्री है। इसी तरह से ज्योग्राफी से भी इसी करंट के मुद्दे को कई जगह से जोड़ के पूछा जा सकता है। ज्योग्राफी के हिसाब से भी पूछा जा सकता है कि दोनों की दूरी कितनी है आपस में, सीमाएं किस किस से लगती है, रसिया की सीमा किस किस देश से लगती है, यूक्रेन की सीमा किस किस देश से लगती है, भारत से कितनी दूरी है, अमेरिका से कितनी दूरी है, चाइना से कितनी दूरी है, कौन से अक्षांश पर है, कौन से देशांतर पे है, वहां का वातावरण कैसा है, मौसम अभी वहां का कैसा है। तो ये सारी चीजों पर भी बातचीत आराम से हो सकती है अगर आपका बैकग्राउंड ज्योग्राफी है। तो इस तरह से करंट में तो ये टॉपिक पूछा ही जाएगा। जो करंट वाला टॉपिक है वो सब्जेक्ट से भी कनेक्ट होगा, सब्जेक्ट से भी उसके बारे में पूछा जाएगा। अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं तो आपसे मिसाइलों के बारे में पूछा जा सकता है, आपसे जो विस्फोटक पदार्थ वहां यूज हो रहे हैं उनके बारे में पूछा जा सकता है, हथियारों के बारे में भी आपसे बात हो सकती है, पूछा जा सकता है। तो जो सब्जेक्ट आपका ग्रेजुएशन का या पोस्ट ग्रेजुएशन का है वो करंट से जुड़े हुए किसी मुद्दे से किस तरह से मेल खाता है, उससे संबंधित भी आपको सोच विचार करना है, अपनी जानकारी रखनी है। इसके बाद में विषय को लास्ट इंपॉर्टेंट है कि वो विषय को पूरा नहीं पढ़ना है, सिर्फ रिवीजन करना है। यानी कई बच्चे हैं जो सब्जेक्ट पढ़ने के लिए इतना टाइम लगा देते हैं कि पूरी चीजों को दोबारा पढ़ने लग जाते हैं। तो आपको उन सब्जेक्ट को पूरा नहीं पढ़ना है। जो आपने एग्जाम के लिए जो पढ़ा था, एग्जाम के लिए उस सब्जेक्ट की आपने जितनी तैयारी कर रखी है, सिर्फ उसी को एक बार रिवाइज कर लीजिए, रिवीजन कर लीजिए और उसी से आपका काम चल सकता है। इसके अलावा सब्जेक्ट के अंदर अब हम कम टाइम के अंदर, एक दो महीने के अंदर वो चीजें नहीं पढ़ सकते जो बेसिक नॉलेज की है। उसके लिए तो हमने जहां से ही सब्जेक्ट पढ़ना शुरू किया था, चाहे सिक्स्थ क्लास से चाहे एट्थ क्लास से, वहां से लेके जो ग्रेजुएशन तक या पोस्ट ग्रेजुएशन तक जितना उस सब्जेक्ट को हमने पढ़ रखा है ना, वो ही नॉलेज आपको सब्जेक्ट से संबंधित काम आने वाला है। सीधी बात यह समझ लीजिए कि सब्जेक्ट के बारे में आपको डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। बहुत कम कंडीशन ऐसी होती है जिसमें डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, और डायरेक्ट क्वेश्चन अगर पूछा जाता है तो उसका जवाब हम नहीं में भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बट अगर किसी भी सब्जेक्ट के क्वेश्चन में अगर आपसे राय पूछी जा रही है, अगर आपके विचार जानने चाह रहे हैं, तो उस कंडीशन में आपको उसका जवाब पक्का देना है, कुछ ना कुछ पक्का आपकी राय बोलना है। अब वो राय देते समय भी आपको ध्यान रखना है कि जो चीजें एक सब इंस्पेक्टर के लिए जरूरी है वो चीजें आपको जरूर ध्यान रखनी है। कभी भी किसी राजनीतिक पार्टी को आपको सपोर्ट नहीं करना है, कभी भी किसी भी धर्म या जाति को आपको सपोर्ट नहीं करना है। ये चीजें आपको विशेष ध्यान रखना है अपने हर एक राय देते समय, हर एक आंसर के टाइम। ये चीज आपके दिमाग से कभी भी निकलनी नहीं चाहिए, क्योंकि ये कहीं ना कहीं घुमा के आपसे किसी भी पार्ट में, इंटरव्यू के पार्ट में आपसे ये जरूर जानना चाहेगा कि आप कौन सी पार्टी को सपोर्ट करते हैं या कौन से धर्म को आप ज्यादा अच्छा मानते हैं, कौन से धर्म में अच्छाइयां हैं, कौन से धर्म में बुराइयां हैं। ये सारी चीजों पे भी आपसे कहीं ना कहीं जानने की कोशिश की जाएगी। जो इंटरव्यू बोर्ड है उसका मेन मकसद यही होता है कि वो आपको हर तरह से जांच ले, हर तरह से परख ले, और वो कहीं ना कहीं बातों में आपको ले जाके वो चीज जानना ही चाहेंगे। जितना ज्यादा आप तैयारी करेंगे उतना ज्यादा आप उलझते जाएंगे। तो सब्जेक्ट के अंदर आपको बहुत ज्यादा टाइम देने की जरूरत नहीं है, सिर्फ इन चीजों से संबंधित आप जानकारी रखिए, उससे काम आपका आराम से चल सकता है। जो बच्चे ऑफलाइन तैयारी करना चाहते हैं, इंटरव्यू की तैयारी RIM Defence Academy में नए बैचेस शुरू हो रहे हैं, गर्ल्स एंड बॉयज दोनों के लिए हॉस्टल फैसिलिटी है। जो बच्चे ऑनलाइन तैयारी करना चाहते हैं, एप्लीकेशन डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से RIM Defence Academy, और उसके बाद में आप आराम से ऑनलाइन भी हमारे साथ जुड़ के हमारी टीम से तैयारी कर सकते हैं। जो बच्चे यूट्यूब पर देख के सिर्फ तैयारी करना चाहते हैं तो वो सीरीज के रूप में जो वीडियो चल रहे हैं सबको देखिए और उसके अनुसार तैयारी करते रहिए। सिर्फ वीडियो देखने से काम नहीं चलेगा, मैं बता देता हूं, आपको प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी, आपको रफ वर्क करना पड़ेगा, रफ रजिस्टर और पेन लेके आपको लगे रहना पड़ेगा, तब जाके आपकी तैयारी अच्छी हो पाएगी। और सब लोग आजकल तैयारी करते हैं, ये भी मैं आपको बता दूं, इंटरव्यू में आपको अच्छी तैयारी करनी पड़ेगी और एक एक नंबर बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। लास्ट में जाके फिर एक एक नंबर के लिए जिस दिन हम रहते हैं ना, उस दिन फिर बहुत अफसोस होता है। तो वो अफसोस आपको नहीं हो, वो अफसोस आपको नहीं करना पड़े, आपकी जिंदगी में वो काश शब्द नहीं आए, इसलिए आप अभी और मेहनत करिए और मेहनत करिए, जिससे कि आप भी आराम से सफल हो सके। और याद रखिए, भाग्य कोई लिखा हुआ दस्तावेज नहीं है, इसे तो रोज रोज मेहनत करके लिखना पड़ता है। हाँ, कैसी लगी मेरी दी हुई जानकारी? अगर अच्छी लगी है तो लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके मुझे भी बताइए कितना फायदा आपको इस चैनल से मिल रहा है। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, thank you, धन्यवाद।
RIM Defence Academy की अनुभवी टीम के साथ अपनी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए अभी डाउनलोड करें प्ले स्टोर से RIM Defence Academy ऐप।